Hello everyone, welcome to UGC NET super coaching. मेरा नाम है शुभम तिवारी और आपके लिए मैं एक बहुत ही बढ़िया सा न्यूज़ लेकर आया हूँ। न्यूज़ ये है कि अब जो आप PhD कर रहे हो या PhD करने वाले हो, तो अब PhD के भी एरिया में आपको Excellence Award मिलने वाला है। ये ये जो न्यूज़ है, ये जो अनाउंसमेंट है, प्रॉपर UGC ने किया हुआ है, ध्यान रखिएगा। थोड़ी सी इस बारे में जिक्र कर लेते हैं। देखें आप कि UGC to recognise outstanding PhD research with award, है ना, जिसका भी जो research होगा अगर वो आउटस्टैंडिंग होगा तो उसको अब UGC अवार्ड के द्वारा रिकॉग्नाइज करेगा। अब ये जो अवार्ड है थोड़ा समझ लेते हैं डिटेल में कि किस तरीके से मिलने वाला है, किसको किसको मिलने वाला है, पूरी बातें करेंगे, राइट। चलिए, तो ये जो अवार्ड है ना वो आपके थेसिस के बेसिस पे मिलने वाला है। जो यूनिवर्सिटी होगी ना वो पाँच थेसिस को नॉमिनेट करने वाली है और ये जो थेसिस होगा, ये जो आपकी पूरी PhD होगी वो किसके किसके ऊपर बेस्ड होगा, ध्यान रखिएगा कि आपकी research जो है कितनी कितनी ओरिजिनल है, ठीक है, ओरिजिनलिटी किसके कितनी है आपके research के अंदर, उसके अंदर innovation कितना है आपके research के अंदर, उसके बाद आपने जो स्टडी किया है उसका क्या इंपैक्ट हुआ है सोसाइटी पे, ठीक है, उसके बाद कैंडिडेट अपने आप को कैसे डिफेंड कर रहा है। आपको पता है कि जब आप इंटरव्यू देने जाते हो PhD वाले का, है ना, तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्रॉस क्वेश्चनिंग होता है, तो आप किस तरीके से अपने आप को डिफेंड कर पाते हो और ये डिफेंड आपको किस तरीके से करना है, अगर आपने research अपनी ओरिजिनलिटी के साथ की हुई है या innovation है या आपका research जो ऐसा है जो कि इंपैक्ट डाल रहा हो कहीं ना कहीं, तो इसके बेसिस पे ये आपको अवार्ड मिलने वाला है। ध्यान रखिएगा, ये जो UGC ने डिसीजन लिया है ना, तीन अक्टूबर को लिया था, ठीक है, और जिसमें प्रॉपर जो UGC के चेयरमैन है एम जगदेश कुमार, उनका ही ये डिसीजन है और उनकी एक टीम जो है उनका ही एक डिसीजन है, ठीक है। हालाँकि ये जो गाइडलाइंस इनके बन गए हैं, लेकिन जो पब्लिक डोमेन में नोटिस अभी आना बाकी है, जल्द ही ये नोटिस भी रिलीज कर दी जाएगी। अब ये बात करते हैं कि इसके पीछे का स्कोप क्या है, क्यों ऐसा कदम उठाया गया। धीरे धीरे आपको UGC ने ये एनालिसिस किया है कि जो PhD की एडमिशन का ग्रोथ रेट है ना वो दस परसेंट से बढ़ता जा रहा है। मतलब अगर हम बात करें 2010 से 11 की, तो टोटल जो PhD में एडमिशन था वो 77,798 का था, लेकिन अगर 2017-18 की बात करें तो ये आपका बढ़ के कितना हो गया है, one lakh sixty one thousand four one two हो गया है। इसका मतलब बहुत दस परसेंट के एनुअल ग्रोथ से बढ़ रहा है, है ना, जिसके अंदर साइंस में थर्टी थर्टी परसेंट का PhD एडमिशन है, उसके बाद इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का ट्वेंटी सिक्स परसेंट का है, सोशल साइंसेज का ट्वेल्व परसेंट का है। तो ये सारे अलग-अलग परसेंटेज हैं जिसके अंदर PhD एडमिशन लगातार हो रहे हैं और इनकी कंट्रीब्यूशन हालाँकि रेगुलरली ग्रोथ ही कर रही है, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखिएगा, ये जो आपको अवार्ड मिलने वाला है ना, आप किसी भी कॉलेज से हो, है ना, आप किसी भी कॉलेज से PhD कर रहे हो, चाहे आप स्टेट कॉलेज से हो, चाहे आप स्टेट यूनिवर्सिटी से हो, सेंट्रल या प्राइवेट यूनिवर्सिटी से, चाहे डीम्ड यूनिवर्सिटी से ही हो, है ना, आपको ध्यान रखिएगा आपका जो कॉलेज है, आपकी जो यूनिवर्सिटी है, UGC एक्ट के द्वारा पूरा एक्रेडिएटेड होना चाहिए और नैक के द्वारा भी एक्रेडिएटेड होनी चाहिए। अब ध्यान रखने वाली ये बात है कि जो आप PhD थीसिस अपलोड करोगे आप, है ना, वो आपको इन्फ्लिमनेट पे अपलोड करना पड़ेगा प्रॉपर, है ना, और उसकी जो टाइमलाइन बताई गई है वो बिटवीन एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, मतलब साल में कभी भी आप उसको अपलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए एक और बात की जो आपकी थीसिस नॉमिनेट होने वाली है वो अलग-अलग डिसिप्लिन्स में होने वाली है। जैसे हम साइंसेज की बात कर रहे हैं, साइंस में लाइक एग्रीकल्चर हो गया आपका, मेडिकल साइंसेज हो गया, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, सोशल साइंसेज की बात कर रहे हैं जिसमें एजुकेशन एंड ह्यूमैनिटीज भी आ जाता है, इंडियन लैंग्वेजेस की बात कर रहे हैं और कॉमर्स एंड मैनेजमेंट की भी बात कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही प्रॉपर, बहुत ही अच्छी स्टेप उठाया गया है UGC के द्वारा, ठीक है। अब एक बात और कि जो आपको ये अवार्ड मिलने वाला है उसके लिए प्रॉपर ध्यान रखिएगा, two these two thesis will be selected from each discipline. पांच थीसिस को नॉमिनेट होगा लेकिन दो को ही सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। उसके लिए एक सिलेक्शन कमेटी बनाई जाएगी प्रॉपर, एंड जो सिलेक्शन कमेटी होगी ना वो अगस्त तक आपको सेलेक्ट करके बता देगी, दो उसमें से सेलेक्ट किए जाएंगे। अगस्त तक पूरा कमेटी अपना फाइनल रिपोर्ट दे देगी। और ये जो अवार्ड मिलेगा आपको ये कब मिलेगा, पांच तारीख को, मतलब सितंबर फाइव टीचर्स डे के दिन आपको ये अवार्ड ग्रांट कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये आपको एम जब जगदीश कुमार जो UGC के चेयरमैन है और उनकी टीम है, बहुत ही अच्छा कदम उठाने वाला है। बाकी आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है आप लोग हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय माता दी, थैंक यू एवरीवन।